नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। बाजार ढह गया, ISRAEL के एक कमेंट से बाजार ढह गया। इससे प्रीवियस वीडियो भी मैंने आप सभी के साथ बनाई थी, जहां मैंने आप सभी के साथ यही सारी चीजें डिस्कस करी थी कि ISRAEL के फाइनेंस मिनिस्टर यानी वित्त मंत्री का एक कमेंट आया है जिसकी वजह से भारतीय बाजार ऊपर से 200.5 मिनट में साफ हो गए। लेकिन मेरा मानना यह है कि अब बाजार इससे नीचे नहीं जाने चाहिए, क्योंकि ये सारी चीजें बाजार को ऑलरेडी पता है, बट अभी कंफर्म हो गई हैं। तो वहां पे जो मेरा स्टेटमेंट था वो पूरी तरीके से गलत पड़ रहा है, जहां मैंने आपसे कहा कि इससे नीचे नहीं जाना चाहिए। जितनी भी चीजें आई हैं फाइनेंस मिनिस्ट्री की तरफ से, मिनिस्टर की तरफ से, वो बाजार को ऑलरेडी पता है। क्या था वो मैं एक बार दोबारा रिपीट करना चाहूंगा, जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं, पहले वाली नहीं देखी उनको पता चल जाए। ISRAEL में उनके फाइनेंस मिनिस्टर ने कहा है, उनके वित्त मंत्री ने कहा है कि ISRAEL हमला करेगा और ISRAEL अगले हफ्ते करेगा हमला। ये सब तो ठीक था, लेकिन उन्होंने एक लाइन यूज करी जो बहुत ही ज्यादा डराने वाली है। उन्होंने कहा कि ISRAEL ऐसा हमला करेगा कि ईरान जिंदगी भर सोचेगा कि हमने किससे पंगा ले लिया, कभी ISRAEL की तरफ मुड़ के नहीं देखेगा। ये उनके इतने खतरनाक वर्ड्स थे जो अपने आप में डराने के लिए काफी हैं। अब ऑब्वियस है, जब ISRAEL ऐसा कुछ बोल रहा है और ऐसा करने की तैयारी कर रहा है तो फिर ईरान का भी कुछ रिस्पॉन्स आ सकता है। केवल इतना ही नहीं, ISRAEL ये अगर करता है ऐसा तो यूएस के भी विरोध जा-, विरुद्ध, विरुद्ध जा रहा है, वो आप ये कह सकते हैं अगेंस्ट जा रहा है, क्योंकि यूएस ने क्लियर बोला है कि हम ISRAEL को डिफेंस के लिए सपोर्ट कर रहे हैं, अटैक के लिए नहीं कर रहे हैं, और वो अटैक करने की बात कर रहा है। ये सारी चीजें हैं। अब मैं बाजार को लेकर ज्यादा नेगेटिव या फिर आप कहूं कि इससे ज्यादा नहीं गिरेगा, वो क्यों कह रहा था, क्योंकि आज है एक्सपायरी। एक्सपायरी पे मेरा मानना था कि 22,000 के नीचे बाजार नहीं फिसलना चाहिए, लेकिन ये जो बीच में कमेंट आए कुछ भी कर सकते हैं। अगर कमेंट नहीं आते तो डेफिनेटली आपके लिए 22,300 के करीब एक्सपायरी आती है, मैं अभी भी कह रहा हूं। लेकिन कमेंट्स ही इतने नेगेटिव आ गए जो सबको हिला दें। फिर बाजार ने देखा कि आपका जो ये ISRAEL की तरफ से कमेंट आए वो नेगेटिव है, और बाजार में मेरे को लगता है एफ आई आईज आज फिर बड़ी सेलिंग करके जा रहे हैं। सेकेंड हाफ में एफ आई आईज कंटिन्यू बेच रहे हैं, तो मेरे को लगता है ISRAEL के कमेंट प्लस एफ आई आईज की सेलिंग ये बाजार को गिरा रही है। अभी हमें क्या दिख रहा है, अभी हमें केवल इतना दिख रहा है कि ISRAEL का नेगेटिव कमेंट और बाजार टूट गया, लेकिन इसके पीछे एफ आई आईज का फिगर भी आ सकता है बड़ा वाला, क्योंकि एफ आई आई वो अगर नहीं बेचने हैं तो शायद 22,000 के नीचे बाजार को नहीं जाना था, क्योंकि ISRAEL ने ऐसा कुछ नहीं कहा है जो हमें नहीं पता। ISRAEL तो ईरान के हमले के बाद से कह रहा है वी विल रिस्पॉन्ड, हम इस पे जवाब देंगे। ISRAEL ने सेट-, ईरान ने सैटरडे को हमला किया था, ISRAEL ने संडे को बोल दिया कि हम हमला करेंगे वापस, हम जवाब देंगे, हम शांत नहीं बैठेंगे।
अब कब देंगे ये पता नहीं था, अब ये भी पता चल गया कब देंगे, अगले हफ्ते, ये भी उन्होंने क्लियर कर दिया। और कैसा देंगे, खतरनाक देंगे, ये भी क्लियर कर दिया। अब हमला होने के बाद फ्रेश डेवलपमेंट क्या आएगा, यूएस क्या करेगा, ईरान क्या करेगा, ईरान का सपोर्ट वाले क्या करेंगे, ये कंफ्यूजन है। तो मार्केट ये सब चीजें पचा नहीं पा रहा है, इसलिए ऊपर से देखें तो तीन सौ साढ़े तीन सौ पॉइंट चला गया है मार्केट, और ये काफी बड़ा दर्दनाक, मतलब वन साइडेड आप टॉप से बहुत तेजी से धक्का दे दिया है, इस तरीके से गिरा रहे हो बाजार को। अब ये सारी सिचुएशन जो मैंने बता दी, अब इसमें क्या करें ये सबसे बड़ा सवाल है। देखो, मैं ये जो माहौल है ना, ये बहुत नेगेटिव हो गया है। ये नॉर्मल चीजों की तरह नहीं है जो पहले हुई हैं। यहाँ एफ I I बेच रहे हैं और ऐसा बेच रहे हैं कि पूछो मत, बहुत खतरनाक बेच रहे हैं। तो यहाँ खराब खबर प्लस सेलिंग और प्लस नो बाइंग, ये तीन चीजों का बड़ा कॉम्बिनेशन है। यानी बाइंग नहीं बन रही है, ऊपर नहीं जाएगा शेयर, सेलिंग हो रही है और तेजी से नीचे जाएगा, और खराब खबर है और तेजी से सेंटीमेंट को इंपैक्ट करेगा। ये तीन चीज मिल रखी है इस समय एक साथ। अब इसमें क्या कर सकता है एक बंदा, जो इन्वेस्टर है उसको एक चीज ही अपने आप को समझानी है कि मेरा पैसा जो बाजार में लगा हुआ है वो आज के लिए, कल के लिए, परसों के लिए नहीं लगा है। मेरा पैसा लगा है एक साल के लिए, दो साल के लिए, और ये जंग एक साल दो साल नहीं चलेगी। और trust me, note my words, अगर ये जंग एक साल दो साल चल भी गई तो बाजार दो महीने से ज्यादा इस पर रिएक्ट नहीं करेगा। क्या बाजार ने आज तक करा कभी किसी खबर पे दो साल तक या एक साल तक रिएक्ट नहीं करा? बाजार किस चीज पे चलता है उसको समझो। बाजार चलता है कंट्री की ग्रोथ पे, कंपनीज की ग्रोथ पे, इकोनॉमी की ग्रोथ पे, इन्फ्लेशन को देखते हुए और ग्लोबल ग्रोथ को देखते हुए। बाजार लॉन्ग टर्म में इसी पे चलता है और ये सारी चीजें लॉन्ग टर्म में कंपाउंडिंग की पावर से बढ़ती हैं। शॉर्ट टर्म में जो गिरावट है वो बिना बताए आती है। क्या किसी ने सोचा था ISRAEL आज ऐसा कमेंट करेगा? हमेशा गिरावट बिना बताए आती है, तभी शेयर बाजार को अनिश्चितताओं का खेल कहा जाता है। ये मैंने भी थोड़े दिन पहले भी लाइन यूज करी थी कि जो गिरावट है वो शार्प होती है, बिना बताए आती है, सेंटीमेंट बिगाड़ देती है, और पैनिक सेलिंग जब हो जाए तो उस गिरावट का अंत होता है। अभी तक पैनिक सेलिंग बाजार में नहीं आई, अभी तक इन्वेस्टर्स बस गिर गया गिर गया गिर गया ये कर रहे हैं, पैनिक सेलिंग नहीं है। आज सुबह जब बाजार खुला था चौतरफा हरियाली थी, जो, जो फ्रेश जो हरे निशान में शेयर्स थे ना वो हाईएस्ट लेवल पे थे। गिरने वाले शेयर्स की संख्या दो सौ ढाई सौ शेयर्स थे, बाकी सब हरे निशान में थे। लेकिन अभी जो सिचुएशन हो गई है वो बहुत खराब हो गई है। अब क्या क्या हो गया है समझिए। हम लोग टेक्निकल टर्म्स पे अभी करंटली तीन बज के दस मिनट पे बाईस हजार के नीचे ट्रेड कर रहे हैं। ऊपर बंद हो भी गए तो भी क्या बाईस हजार के नीचे आराम से टिके हैं दस मिनट, तो वो नेगेटिव ही है। दूसरा नेगेटिव, ISRAEL हमला करेगा, ये क्लियर हो गया। तीसरा नेगेटिव, अगले हफ्ते करेगा, ये क्लियर हो गया। चौथा नेगेटिव, बड़ा हमला करेगा, ये क्लियर हो गया। पांचवा नेगेटिव, इस समय कोई बाइंग सेंटीमेंट के रूप में नहीं है, वो खरीदना चाहता है गिरावट में लेकिन अभी नहीं लेना चाहता। छठा नेगेटिव, एफ I I continue बेच रहे हैं। सातवां नेगेटिव, आज भी शायद बेचा है। तो ये सारी चीजें मेरे को लगता है इस समय प्रॉब्लम का विषय बन रही है मार्केट के लिए। और मैं अपने व्यूअर से भी, अभी भी मेरी राय वही है, एक महीने दो महीने का व्यू है, मार्केट खराब है, गिर रहा है नीचे और भी गिर सकता है।
एक साल दो साल का व्यू है, कोई दिक्कत नहीं है। शेयर चुन लो, भाव चुन लो, भाव जैसी आए थोड़ा लगा लो, थोड़ा थोड़ा लगाओ, एक साथ मत लगाओ। और लगाने के बाद तुरंत पैसा बनाने की मत सोचो, ये सोचो मेरे को तो अभी और नीचे नुकसान देखना पड़ेगा, लेकिन इवेंचुअली मैं पैसा बना लूंगा, ये सोचो। तो ये मेरी तरफ से आपके लिए शॉर्ट सिंपल अपडेटेड वीडियो थी। बाकी इस टॉपिक पे मैं दो तीन वीडियो और बनाऊंगा आज, ताकि आपको हर एक सिचुएशन को समझा सकूं, पहले के एग्जाम्पल देके समझा सकूं, ऐसी सिचुएशंस में क्या होता है उसको हम समझ सकें। तो ये मेरी तरफ से आपके लिए एक डिटेल एनालिसिस था। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.